राहु और सूर्य की युति। ज्योतिष में सूर्य को आत्मा माना गया है। सूर्य राजा है, सूर्य आत्मविश्वास, आत्मसम्मान और स्वाभिमान है। ज्योतिष में सूर्य से पिता, पिता की सेहत, पिता के साथ आपके संबंध, हड्डी, हड्डी के रोग, सरकारी या बड़ी कंपनी में नौकरी इत्यादि को देखा जाता है। वही राहु कभी ना खत्म होने वाली मजबूत इच्छा है, पक्का इरादा है। राहु राजनीति है, क्रिएटिविटी है, डर है, भ्रम, वहम और फोबिया है, बिना मांगी मुसीबत, टेंशन, डिप्रेशन, धोखा, रिसर्च, अचानक होने वाली अच्छी और बुरी घटना है। राहु और सूर्य की युति जातक को उच्च पद, बड़े लक्ष्य और वैभवशाली सांसारिक उपलब्धियां प्राप्त करने की इच्छा और बल देती है। जहां सूर्य आपके अधिकार और आक्रामकता का प्रतिनिधित्व करता है, वहीं दूसरी ओर राहु भौतिक सुख और समृद्धि के साथ साथ गलत और अनैतिक कार्यों का प्रतीक है। जब एक ही भाव में राहु और सूर्य डिग्री वाइज एक दूसरे से 10 डिग्री के अंदर हो, तब ये योग अधिक कार्य करता है। ये योग जिस भी भाव में बनता है, जातक उस भाव से जुड़े फलों के प्रति ऑब्सेसिव हो जाता है। ऐसे लोग सम्मान के भूखे होते हैं, बहुत दयालु होते हैं। ऐसा व्यक्ति बहुत अच्छा मोटिवेटर होता है। इनके पास चाहे पैसे हो या नहीं, ये ऐसे काम में हाथ डालने का दम रखते हैं जो पहुंच से बाहर हो। छोटे मौके या छोटे काम इनकी नजरों में कोई मायने नहीं रखते। लोग इनकी ओर आकर्षित हो जाते हैं। इनके दोस्त और रिश्तेदार इनको बहुत पसंद करते हैं, लेकिन समय आने पर इनका नाजायज फायदा उठाते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं, जिसकी वजह से इनको परिवार और कार्यस्थल में नुकसान होता है। सूर्य राहु युति वाले जातक ठोकर लगने के बाद खुद को इम्प्रोवाइज करते हैं और अपनी पर्सनैलिटी और कार्य प्रणाली में सुधार लाते हैं। ये एक ऐसी युति है जो भाव बदल जाने पर अपने रिजल्ट भी बदल देती है। ये युति अलग अलग भाव में बिल्कुल अलग फल देती है। पहले, तीसरे, दसवें और ग्यारहवें भाव में ये युति अच्छे फल देती है। इन भावों में इस योग वाले बहुत से जातक अच्छा काम कर रहे हैं। Sports, politics, aeronautics, space science, business इत्यादि के लिए ये युति अच्छा काम करती है। सरकारी विभागों में या सरकार से जुड़े कामों में ये युति खास फायदेमंद होती है। सूर्य राहु युति वाले जातक बेईमान लोगों को पसंद नहीं करते और ऐसे लोगों से कोई रिश्ता नहीं रखते जो छल कपट करते हो, काम में ईमानदारी ना दिखाते हो, काम पर लेट आते हो या चीजों को बेतरतीब रखते हो। इनको गुस्सा दिलाओ या इनकी ईगो पर वार करो तो ये बेहतर परफॉर्म करते हैं। इनको छोटी मोटी पोस्ट पर काम करने में दिक्कत होती है और अच्छी पोस्ट पर ये लोग बेहतरीन परफॉर्मेंस देते हैं। सुषमा स्वराज और संबित पात्रा के तीसरे भाव में, डोनाल्ड ट्रंप के दसवें भाव में, नीतीश कुमार और ममता बनर्जी के ग्यारहवें भाव में सूर्य राहु युति है। इनको किसी से आदेश लेना पसंद नहीं होता। किसी से गुस्सा हो जाए तो अपनी गलती नहीं मानते और ना ही सामने वाले को मनाने जाते हैं। ये सबको कहते हैं कि जैसा मैं कहता हूँ वैसे ही चलो।
छः, सात, आठ और बारहवें भाव में ये युति अच्छे फल नहीं देती और जातक दिशा भ्रमित हो जाता है। इन भावों में ये युति होने पर जातक को कोर्ट कचहरी या मुकदमेबाजी में फंसने का डर होता है, लिए दिए उधार में दिक्कत होती है, लंबी बीमारी लग जाना, शादी ना होना, तलाक हो जाना, बिजनेस पार्टनर से मन मुटाव होना, कस्टमर्स खराब हो जाना, चोट लगना, एक्सीडेंट होना, जेल हो जाना इत्यादि की संभावना होती है। राहु सूर्य युति खराब होने पर जातक किसी का भला करता है तो भी उसे बुराई मिलती है, उसके पिता को कष्ट होता है या उसे पिता का सुख कम मिलता है, काम में रुकावट होती है, उलझने होती हैं, सरकारी क्षेत्र में परेशानियों का सामना करना पड़ता है, सर दर्द, माइग्रेन, आंखों में तकलीफ, कमजोर नजर, बहुत दिनों तक हॉस्पिटल में रहना इत्यादि की तकलीफ होती है। दूसरे, चौथे, पांचवें और नौवें भाव में ये युति मिले जुले फल देती है, कुछ अच्छे और कुछ बुरे, जैसे जातक को धन का खूब लाभ होना, लेकिन परिवार से दूरी बन जाना, भाषा खराब हो जाना, नशीले सेवन की आदत लग जाना, जातक का बड़ा घर और गाड़ी बन जाना, लेकिन माताजी को तकलीफ रहना, जातक की लव मैरिज हो जाना, लेकिन संतान से कुछ दिक्कत होना, दिल या फेफड़ों का रोग हो जाना, जातक का बहुत भाग्यशाली हो जाना, लेकिन पिताजी को तकलीफ होना, पिताजी से मनमुटाव होना, अपने पद को पाने के लिए खुद के नियमों का उल्लंघन करना इत्यादि। इस युति का उपाय है अपना बुध और बुद्धि ठीक रखना, क्योंकि इस युति में जातक का दिमाग हवा में उड़ता है, वो खुद के पोटेंशियल को बहुत ऊंचा आंकता है। बुध के खराब होने पर ये योग बुरे परिणाम देता है। किसी भी परिस्थिति में जातक को सोच समझकर जवाब देना चाहिए। किसी सिचुएशन पर रिएक्ट करने से पहले थोड़ा सोचे और फिर बोले। अपनी बहन, बुआ और बेटी से संबंध ठीक रखें। पूर्व दिशा में मदार का पौधा और गेंदे के फूल लगाएं। पूर्व दिशा को खुला रखें। यहाँ की खिड़की खुली रखें और धूप को घर के अंदर आने दें। इस योग से लाभ पाने के लिए गायत्री मंत्र का जाप करें, सूर्य को जल दें, घर को साफ सुथरा रखें, घर में कहीं भी बिजली और पानी बेकार ना होने दें, अपने पिता का सम्मान एवं सेवा करें, अपने बॉस की बैक बाइटिंग ना करें, मैनेजमेंट से बना कर रखें, खराब संगत और नशे से दूर रहें। ये सभी उपाय सूर्य राहु की युति से होने वाले नुकसान को कम कर देते हैं और बहुत लाभ देते हैं। ज्योतिष से जुड़ी हुई ऐसी ही और जानकारी प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। नमस्कार।